इक्कीसवां दिन, स्वयं को अब प्रेम करना। मिरर वर्क के माध्यम से आप जान लेते हैं कि आप जैसे हैं वैसे ही उत्तम हैं, और यह भी कि स्वयं को प्रेम करने से हर समस्या हल हो जाती है। बधाई हो प्रियजनों, आज आपके 21 दिवसीय मिरर वर्क अभियान का अंतिम दिन है। यह आपको आपके जीवन के सबसे बड़े खजानों में से एक के निकट ले आया है, अपने आप को प्रेम करने के उपहार के निकट। मैं जानती हूँ यह सफर आसान नहीं था। रास्ते में आपको कुछ ठोकरें और रुकावटें मिली, लेकिन आपने उन्हें पार कर लिया। मुझे आप पर बहुत गर्व है। इस पूरे सफर के दौरान आपने अपने मिरर वर्क का उपयोग अपनी सेल्फ टॉक, स्वयं से बातचीत की जारी जांच करने, अपने भीतरी आलोचक को शांत करने, जिन्होंने आपको चोट पहुंचाई उन्हें माफ करने, पुराने डरों को भुला देने और पुरानी मान्यताओं एवं नकारात्मक विचारों के पैटर्न्स को मुक्त करने में मदद करने के लिए किया। ऐसा करने में आपने अपने अंदर खजाने का एक भंडार खोल लिया है। मेरी आपके लिए कामना है कि आप हमेशा याद रखें कि एक चीज है जो हर समस्या का उपचार देती है, और वह है आपका स्वयं से प्रेम करना। जब आप प्रतिदिन स्वयं को और अधिक प्रेम करने लगेंगे तो आपका जीवन आश्चर्यजनक रूप से बेहतर हो जाएगा। आप स्वयं को और भी बेहतर महसूस करने लगेंगे। आपको वह नौकरी मिल जाएगी जो आप चाहते हैं। आपको जितने धन की आवश्यकता है वह आपको मिल जाएगा। आपको आपके संबंधों में सुधार आएगा। नकारात्मक संबंध दूर हो जाएंगे और नए संबंध बनने लगेंगे। हालांकि आपने यह कोर्स पूरा कर लिया है, लेकिन आपका मिरर वर्क अभी शुरू नहीं हुआ है, शुरू ही हुआ है। यह ऐसी चीज है जिसका अभ्यास आपको प्रतिदिन करना होगा। इस बात की पूरी संभावना है कि आपके रास्ते में आगे जाकर और रुकावटें मिलेंगी और शायद कुछ घुमाव भी, लेकिन आप उनके लिए तैयार होंगे। आप स्वयं को संभाल लेंगे, अपने आईने में देखेंगे और स्वयं को याद दिलाएंगे कि आप प्रेम पाने के अधिकारी हैं। आप जैसे हैं उत्तम हैं। आप जीवन में सभी अच्छी चीजों को पाने के अधिकारी हैं। आप चमत्कारों के लिए चुंबक हैं। अपने आईने को साथ लेकर चलें, उसमें अपने आप को देख रहे सुंदर व्यक्ति को याद दिलाते रहें कि आप उसे पूरे दिल से प्रेम करते हैं। आइए एफर्म करें। जब मैं स्वयं के प्रति और अपने मिलने वाले सभी लोगों के प्रति प्रेम जताता हूं तो प्रेम सीधे लौटकर मेरे पास आता है। अपने आफ्टर वर्ड में मैं आपके लिए 12 तरीकों की एक सूची छोड़ रही हूं जिनमें आप स्व-, अब स्वयं को प्रेम कर सकते हैं। उन्हें उस अच्छे काम की यादगार समझ लें जो आपने पिछले 3 सप्ताह में किया है, और याद रखें, मैं आपको प्रेम करती हूँ। आपका 21वें दिन का मिरर वर्क अभ्यास। 1, आईने के पास जाएं, उसमें दिखाई दे रहे सुंदर व्यक्ति की ओर देखें, अपनी बाहें उठाएं, स्वयं को यह कोर्स पूरा करने के लिए जोरदार बधाई दें। ये अफर्मेशंस बोलें, मैं तुम्हें प्रिय करता हूँ प्रिय, मैं सच में तुम्हें प्रेम करता हूँ। तुमने कर दिखाया, तुमने यह कोर्स पूरा कर लिया, मुझे तुम पर बहुत गर्व है। तुम जो काम करने की ठान लो वह कर सकते या सकती हो।
दो, जितना काम आपने किया उसके लिए आभार व्यक्त करने का समय निकालें या अफर्मेशंस बोलें, मेरे साथ बने रहने के लिए शुक्रिया, कुछ नया सीखने के लिए तैयार रहने के लिए शुक्रिया, मैं तुम्हें सच में प्रेम करता या करती हूँ। तीन, अपना मिरर वर्क गेम जारी रखने का संकल्प करें। कहें, मैं तुमसे कल मिलूँगा मेरे प्रिय, हम उन दूसरे क्षेत्रों पर चर्चा करेंगे जिन्हें मैं बदलना चाहता हूँ। मैं तुम्हें प्रेम करता हूँ, तुम प्रेम करने योग्य हो, तुम सिर्फ सर्वश्रेष्ठ पाने के अधिकारी हो। शक्ति आपके अंदर है। आपका इक्कीसवें दिन का दैनिकी अभ्यास। एक, कोर्स के आरंभ में अपनी दैनिकी की समीक्षा करें। प्रत्येक पाठ को अच्छी तरह देखें और स्वयं को अपने किए गए काम के लिए बधाई दें। दो, उन क्षेत्रों के बारे में लिखें जिनमें आपने सर्वाधिक प्रगति की है। कुछ मुश्किल क्षेत्रों के बारे में भी लिखें जहां और काम किए जाने की आवश्यकता है। तीन, पीछे जाकर उन पाठों को दोहराएं जहां आपको अपने आईने से और मार्गदर्शन की आवश्यकता महसूस हो रही है। चार, यदि आप चाहें तो उस कोर्स के बारे में अपने विचार मेरे फेसबुक पेज पर लिखें। अब जाकर अपने भीतरी बच्चे के साथ खेलें। इक्कीसवें दिन का लिया आपका हार्ट थॉट। हम सब सामंजस्यपूर्ण समग्रता के हिस्से हैं। याद रखें, आप दुनिया भर के लोगों के लिए के एक समुदाय का हिस्सा हैं जो इस दुनिया को बेहतर बनाने के लिए काम कर रहे हैं। हम सब इस समय एक साथ हैं क्योंकि हमें एक दूसरे से कुछ सीखने की आवश्यकता है। हमारे लिए स्वयं को प्रेम करने की दिशा में काम करना सुरक्षित है ताकि हम इस अनुभव से लाभ प्राप्त कर सकें और आगे बढ़ सकें। हमने अपने संबंधों में और जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में सामंजस्य पैदा करने के लिए एक साथ काम करने का चुनाव किया है। दैवीय सही कर्म के दिन, सही कर्म दिन के प्रत्येक पल हमारा मार्गदर्शन कर रहा है। हम सही समय पर सही शब्द बोलते हैं और सही समय सही रास्ते का अनुसरण करते हैं। प्रत्येक व्यक्ति सामंजस्यपूर्ण समग्रता का हिस्सा है। जब हम खुशी-खुशी एक साथ काम करते हैं तो ऊर्जाओं का एक दिव्य सम्मिश्रण उत्पन्न होता है जो उत्पादक और संतोषप्रद तरीके से एक दूसरे को समर्थन और प्रोत्साहन देता है। हम स्वस्थ, प्रसन्न, प्रेम से भरे, आनंदपूर्ण, सहायक लोग हैं जो स्वयं के और एक दूसरे के साथ शांति महसूस करते हैं। ऐसा ही होना चाहिए और ऐसा ही है। आपका इक्कीसवें दिन का मेडिटेशन, एक दुनिया जो सुरक्षित है। मेडिटेशन को आप यूट्यूब लिंक के द्वारा संपूर्ण करें। Thank you. उपसंहार। मेरे प्रिय पाठकों, मैं बहुत खुश हूं कि आपसे मिरर वर्क के अभ्यास का साझा कर पाई, जो मेरे जीवन में बहुत बहुत महत्वपूर्ण रहा है। मैं आशा करती हूँ कि आप भी सकारात्मक विकास और स्वयं की देखभाल के माध्यम के रूप में मिरर वर्क को बहुत उपयोगी पाएंगे। समापन करते हुए मैं आपको उन बारह तरीकों के साथ छोड़ रही हूँ जिनकी मदद से आप स्वयं को अभी और हमेशा प्रेम कर पाएंगे। मैं आपको उन चीजों को याद दिलाएंगे जो आपने पिछले तीन सप्ताहों में सीखी हैं और आपको एक खुशियां भरे परिपूर्ण जीवन के लिए समर्थन देते रहेंगे। और हमेशा याद रखें, मैं आपको प्रेम करती हूँ। louise hay, thank you. बारह तरीके जिनसे आप स्वयं को प्रेम कर सकते हैं अभी और हमेशा।
एक, किसी प्रकार की आलोचना न करें। दो, स्वयं को माफ करें। तीन, स्वयं को डराएं नहीं। चार, सौम्य, दयालु और धैर्यवान रहें। पांच, अपने मन के प्रति दयावान रहें। छह, स्वयं की प्रशंसा करें। सात, अपना समर्थन करें। आठ, अपनी नकारात्मकताओं से प्रेम करें। नौ, अपने शरीर पर ध्यान दें। दस, मजे करें। ग्यारह, स्वयं को प्रेम करें, इसी समय करें। बारह, अपना मिरर वर्क करें। Thank you so much everyone. मैं सच में सच में आप सभी से बहुत प्यार करती हूँ।